हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। लास्ट कुछ chicken pox की वीडियोस में कुछ लोगों ने ऐसे कमेंट किया था कि chicken pox में जो एंटीवायरल्स और जो एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल किए जाते हैं उनके बारे में तो आपने वीडियो में बताया ही नहीं कि जो भी chicken pox के पेशेंट होते हैं उनमें से जो ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट होते हैं, लगभग आप मान लो कि अस्सी प्रतिशत या फिर अस्सी परसेंट जो पेशेंट होते हैं उनमें कभी भी एंटीबायोटिक्स या फिर Antiviral की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत से पेशेंट होते हैं, मतलब लगभग अस्सी प्रतिशत पेशेंट होते हैं, उनमें बिना Antibiotic या फिर बिना Antiviral की दवाई दिए बिना ही वो पेशेंट घर में ही ठीक हो जाते हैं। बस उनको ज़रूरत होती है प्रॉपर रेस्ट, प्रॉपर हाइड्रेशन या फिर बहुत सारा पानी पीने की, और कुछ अगर फीवर आ रहा है, बुखार आ रहा है तो पैरासीटामोल लेने की इतनी ही ज़रूरत होती है बस। और अगर ईचिंग है तो वो पेशेंट हाइड्रोक्सीज़ीन या फिर सिट्रिजिन ऐसी मेडिकेशन भी ले सकते हैं और बाहर से अप्लाई करने के लिए कैलामाइन लोशन ले सकते हैं। बस इतना ही करना है। अस्सी परसेंट पेशेंट में इस तरह से एंटीवायरल्स, एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन इन अस्सी परसेंट पेशेंट को छोड़ करके कुछ ऐसे पंद्रह से बीस प्रतिशत ऐसे पेशेंट होते हैं जिनमें chicken pox की वजह से बहुत ज़्यादा सीवियर सिम्टम्स और साइंस आ रहे हैं, तो उन पेशेंट में हम Antiviral दे सकते हैं। Antiviral के अंदर हम chicken pox के लिए जो चॉइस ऑफ एंटी Antiviral होता है वो होता है असाइक्लोविर। तो बहुत ही सीवियर कंडीशन में हम उस पेशेंट में असाइक्लोविर दे सकते हैं। असाइक्लोविर का डोज उस पेशेंट के बॉडी के वेट के अनुसार डिसाइड किया जाता है। छोटे बच्चे में है तो थोड़ा डोज उसका कम रहेगा और अडल्ट, अडल्ट पेशेंट में उसका डोज थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो असाइक्लोविर अगर बहुत ही सीवियर कंडीशन है तो तभी उस पेशेंट में दिया जाता है और असाइक्लोविर की ज़रूरत मोस्ट ऑफ the cases में नहीं पड़ती है। लगभग जैसे मैंने अभी बात की, लेस देन ट्वेंटी परसेंट पेशेंट में ही असाइक्लोविर की ज़रूरत पड़ सकती है। बाकी के जो पेशेंट होते हैं बिना Antiviral के ठीक हो जाते हैं। और ऐसे कुछ पेशेंट होते हैं जिनको सीवियर chicken pox के सिम्टम आने के साथ साथ उनके बॉडी के ऊपर जो ब्लिस्टर्स बनते हैं, ब्लिस्टर्स के अंदर कुछ सेकेंडरी इन्फेक्शन बन जाते हैं, तो उन सेकेंडरी इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए फिर उस पेशेंट में एंटीबायोटिक्स देने पड़ सकते हैं। Antibiotic के अंदर हम उस पेशेंट में एमोक्सिक्लाव या फिर एजिथ्रोमाइसिन इस तरह के मेडिकेशन भी उस पेशेंट में दे सकते हैं। लेकिन इसमें इस बात का ध्यान रखना पड़ता है कि अगर उस पेशेंट में बहुत ज़्यादा सीवियर सिम्टम्स है या फिर उस पेशेंट में कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन बना हुआ है तो फिर उसी कंडीशन में उस पेशेंट को Antiviral या फिर Antibiotic देना चाहिए। अगर उस पेशेंट में कोई ज़्यादा सीवियर सिम्टम्स नहीं है, कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है, तो फिर उस पेशेंट में एंटीवायरल्स और Antibiotic देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। वो पेशेंट वैसे भी एक हफ्ते के अंदर या फिर दस दिन के अंदर धीरे धीरे ठीक हो जाता है। बस उसको हमें सपोर्टिव थेरेपी देनी पड़ती है। मोस्ट ऑफ द केसेस में एंटीबायोटिक्स, एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं होती है। अगर हम असाइक्लोविर की बात करें तो असाइक्लोविर उस पेशेंट में तभी कारगर होता है, तभी असरदार होता है जब उस पेशेंट में रैश आने की शुरुआत या फिर ब्लिस्टर्स बनने की शुरुआत होने के चौबीस घंटे के अंदर अगर आप असाइक्लोविर शुरू करते हो तभी उस Antiviral ट्रीटमेंट का कुछ फ़ायदा होता है। मतलब कि फर्स्ट रैश आने के चौबीस घंटे के अंदर आपको असाइक्लोविर चालू करना है, तभी उसका बेनिफिट दिखाई देता है। अगर रैश आना शुरू होके या फिर ब्लिस्टर्स बनना चालू होकर के दो दिन तीन दिन हो चुके हैं, उसके बाद अगर आप असाइक्लोविर चालू करोगे तो उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। इसके बाद और एक बात का ध्यान रखना है कि उस पेशेंट में जिसको कि chicken pox हुआ है उस पेशेंट में एस्पिरिन या फिर एस्पिरिन कंटेनिंग कोई भी दूसरा मेडिसिन बिल्कुल भी नहीं देना है। तो बाकी जो भी पेशेंट्स के chicken pox के बारे में जो भी थोड़े बहुत डाउट्स थे मेरे ख्याल से अभी कवर हो चुके हैं, क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि chicken pox की वजह से बनने वाले ब्लैक स्पॉट को किस तरह से मिटाते हैं, और अभी इस वीडियो में हमने बात की है chicken pox के लिए जो Antiviral एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल किए जाते हैं उनके बारे में। तो I think overall this sums up all the condition of chicken pox. ये आप chicken pox की पूरी playlist भी देख लोगे तो भी आपको आपके chicken pox के बारे में जो भी डाउट्स है उन सभी के जवाब मिल जाएंगे। So thanks for watching this video till then, thank you very much.